सर वैसे आपको क्या लगता है अब जैसे Bollywood में अ, पिछले कुछ सालों में हम देखते आ रहे हैं कि भाई अ, साउथ की पिक्चरें ज़्यादा हिट हो रही हैं और ये नाम ना आम जनता में फैल गया कि Bollywood डाउन जा रहा है।
कंटेंट वाइज
डाउन जा रहा है।
ये जो Bollywood, साउथ की फ़िल्में, इन सब नामों से ना मुझे बहुत परेशानी होती है। Bollywood और साउथ की फ़िल्में, वहाँ की करेंसी अलग तो नहीं है, देश तो हमारा ही है। ये भी यहाँ से लेके तो हम इंडियन फ़िल्म क्यों नहीं कहते?
हम्म
सही बात है।
थोड़ा उधर का मिजाज अलग है उस साइड का। आप देखिए साउथ में गॉड्स भी अलग है, हमारे भगवान वही है वो, लेकिन रूप अलग है, लाउड कलर्स हैं, मंदिरों के बाहर पेट निकले हुए कुछ ऐसे ऐसे कुछ, यहाँ का थोड़ा अलग है। फिर सोचने पे लगता है कभी-कभी हुआ क्या था कि हॉलीवुड में ना बहुत बैटमैन और भी कई इस तरह की फिल्में बनी, सुपर हीरो की फिल्में बनने लगी, स्पाइडरमैन, तो इस तरह की फिल्में बड़ी हिट होने लग गई थी।
स्पाइडरमैन वगैरह।
बहुत रियलिस्टिक पिक्चरें शांत हो गई थी बनना, और इस तरह की बड़ी फिल्में, तो ऑडियंस हमारी भी वही है,
सही बात है।
उनको भी अच्छा लगने लगा कि यार धम धन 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 धूल निकल रहा है और धम धन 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 धन। तो कभी कभी ऐसा नहीं है, फिल्में यहाँ भी बहुत बढ़िया बनती हैं, इस पार्ट ऑफ इंडिया में भी अच्छी फिल्में बनती हैं, सारी फिल्में बनती हैं। तो इसमें Bollywood और साउथ इंडियन फिल्में, ये नाम ही गलत है यार।
हम्म।
इंडियन मूवी कहना चाहिए।
इंडियन मूवी यार, अगर साउथ के किसी मूवी को ऑस्कर के लिए जाती है तो हम सब भारतीयों के लिए गर्व की बात है। कोई मराठी फिल्म ऑस्कर के लिए जाती है तो सबके लिए गर्व की बात है।
सर आपने दोनों जगह काम करा है साउथ इंडिया में भी और नॉर्थ इंडिया में।
दोनों मतलब एक फिल्म की थी मैंने, हाँ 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 हाँ
रॉबिन हुड वाली। <laughs> उसमें तो फिर वर्क स्टाइल में भी डिफरेंस है?
वो डेढ़ बजे लंच हो जाता उनका।
अच्छा।
हाँ, हमारे यहाँ तो डेढ़ बजे बताते हैं कि ओके रनिंग ब्रेक है।
अच्छा।
हाँ
उसके अलावा कोई मेजर डिफरेंस नहीं आता?
नहीं, स्टाइल वही है।
स्टाइल वही है।
बहुत कुछ प्रोड्यूसर डायरेक्टर के हाथ में होती है कि कैसे बनेगी, कितना डिसिप्लिन रखना है उसको बनाने में, सारी चीज़ें।
हम्म। हम्म।
मज़ा आता है साउथ में काम करने में, क्योंकि आप लैंग्वेज से बिल्कुल, आप स्क्रिप्ट पढ़ नहीं पाते, आप साइन बोर्ड्स पढ़ नहीं पाते, आपके सामने जो बातें हो रही वो समझ नहीं पाते, फिर भी आपको काम एक्टिंग करनी है।